दोस्तों आज की वीडियो जो है फूड के बिजनेस पे आधारित रहने वाली है और जैसा कि हम जानते हैं कि namkeen का business जो है काफ़ी मार्केट में डिमांडिंग बिजनेस माना जाता है। बड़े हो या बूढ़े हो, सभी लोगों को जो है namkeen पसंद होता है। आज हम बात करेंगे पोटैटो चिप्स कैसे तैयार होता है उसके बारे में, साथ ही जो आलू भुजिया जो होता है, जो सेव भी लोग कुछ कहते हैं, तो वो कैसे बनता है। तो तमाम जानकारी आज namkeen business पर आधारित रहने वाली है। और हम पहुंच गए हैं बिहार। बिहार में ये पटना है, ये है फूड मार्ट एग्रो इंजीनियरिंग, वहीं पे हूँ। तो आज कंप्लीट वीडियो जो है फूड बिजनेस पे आधारित रहने वाली है। तो आइए दोस्तों, देर न करते हुए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। मैम, हमारे चैनल पे आपका स्वागत है।
जी अ, आपका भी हमारे कंपनी में स्वागत है सर।
अपना नाम और कंपनी का पूरा एड्रेस हमारे व्यूअर्स को बताइए।
जी, मेरा नाम विनीता है और मैं Patna food mart agro engineering में काम करती हूँ, जो बिहार में पड़ता है। हमारा फुल एड्रेस हो गया नंदलाल छपरा मोड़, new bypass road, Patna, Bihar.
तो मैडम, आप देर न करते हुए हम बात शुरू करते हैं। आज कौन से बिजनेस आइडिया को आप हमारे दर्शकों को बताने वाली हैं?
जी, आज मैं ऐसे बिजनेस के बारे में बताने वाली हूँ जो हर किसी का पसंद है, हर घर में और हर सुबह या शाम में वो ऐड होता ही होता है। आज मैं बात करने वाली हूँ namkeen बनाने वाले मशीन के बारे में, उसके साथ ही चिप्स और पैकिंग के बारे में भी बताऊंगी।
तो मैम, सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो ये namkeen होता है, आलू भुजिया वगैरह होता है, कैसे तैयार होता है, वो हमारे दर्शकों को बताइए।
जी बिल्कुल, जैसा कि आप ये मशीन देख रहे हैं, इसे माली मशीन कहते हैं। जो भी namkeen बनाने का मिक्सचर होता है, जिससे मेनली हम लोग बेसन से बनाते हैं, तो बेसन इसमें मिक्स होता है। ये माली मशीन है, इसमें हमारा डो तैयार होगा। ये मोटराइज है, इसमें आपको कुछ नहीं करना है। आपने इसमें मटेरियल डाल दिया, इसमें मिक्स हो गया। मिक्स करने के बाद हम आते हैं फर्शन मशीन पे। इसमें आपको दस तरह का डाई मिलेगा, जिससे आप दस तरह का कुछ भी namkeen बना सकते हैं, जैसे कि पंजाबी तड़का हो गया, पतला सेवई हो गया, मोटा वाला सेवई हो गया, गठिया हो गया, मतलब ऐसा दस तरह का आप चीज़ इससे बना सकते हैं। इसमें बनाने के बाद आता है हमारा फ्रायर मशीन। फ्रायर मशीन भी हमारे यहाँ पे अवेलेबल है। लोग जैसे भी कस्टमर चाहें, या तो वो गैस भट्टी वाला ले सकते हैं या फिर इलेक्ट्रिक वाला ले सकते हैं।
तो दोस्तों, ये तो प्रोसेस है जो अभी मैडम ने बताया, और आपकी सहूलियत के लिए वीडियो जो है स्क्रीन पे चल रहा होगा कि कैसे तैयार होता है, आप वीडियो के माध्यम से भी समझ सकते हैं। तो मैम, कहने का मतलब कि बेसिकली चार तरह के मशीन जो होंगे, चार मशीनों का कंपाउंड लगाना होगा, तब जाके वो namkeen तैयार होगा।
जी बल बिल्कुल, और रिक्वायरमेंट आपको बस चार ही मशीन का होगा। एक तो हो गया माली मशीन, दूसरा हो गया farsan मशीन, तीसरा हो गया फ्रायर, चौथा हो गया हमारा हाइड्रा मशीन, जैसा कि वीडियो में दिख रहा होगा। हाइड्रा मशीन में जो भी एक्स्ट्रा तेल होता है वो सुखाने का काम करता है। तो ये चार मशीन लेके अपना बिजनेस शुरू कर सकते हैं आप namkeen का।
और ये अगर बात करें पोटैटो चिप्स जो होता है वो कैसे तैयार होता है वो बताइए।
जी बिल्कुल, उसमें भी आपको चार ही मशीन लगेगा। पहला हो गया हमारा पीलर मशीन, जिसमें हमारा आलू छिलता है। दूसरा हो गया स्लाइसर, जिसमें आलू कटेगा। तीसरा हो गया हमारा हाइड्रा, जिसमें आप पानी सुखा सकते हैं या तेल सुखा सकते हैं। एक चौथा हो गया हमारा फ्रायर मशीन।
फ्रायर।
जी, ये चार मशीन लेकर आप अपना चिप्स का भी बिजनेस शुरू कर सकते हैं।
तो बेसिकली अगर मिला कर काम करे आदमी तो थोड़ा सा बस दो और मशीन की ज़रूरत पड़ेगी और ये चार मशीन, अगर कंपाउंड छः तरह का हो तो उसमें namkeen और पोटैटो चिप्स दोनों तैयार हो सकता है।
जी बिल्कुल, जो लोग namkeen के साथ साथ अपना चिप्स का भी बिजनेस करना चाह रहे हैं तो हाइड्रा और फ्रायर मशीन उनका सेम रहेगा, बस ये दो मशीन एक्स्ट्रा जुड़ जाएगा, जो छः मशीन हो गया टोटल। तो छः मशीन लेके आप दोनों चीज़ का बिजनेस कर सकते हैं आराम से।
तो ये तो डिटेल्स आपने दिया मैडम। अब बात करते हैं कि जैसे कोई भी अगर बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो वो चाहते हैं कितना इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत पड़ेगी, तो एक बेसिक अगर मिनिमम अगर बात करें तो कितने पैसे से इस बिजनेस की शुरुआत की जा सकती है, मतलब namkeen business की शुरुआत कितने पैसे से की जा सकती है?
जी, जो लोग स्टार्टिंग कर रहे हैं, अपना स्टार्टअप कर रहे हैं, वो मात्र पैंतीस हज़ार इन्वेस्ट करके अपना शुरू कर सकते हैं ये namkeen का बिजनेस।
मतलब बेसिक जो है, जो अगर मिनिमम से अगर करना चाहे कोई तो पैंतीस हज़ार रुपये से namkeen business शुरू किया जा सकता है।
जी बिल्कुल, ये स्टार्टिंग प्राइस है, जैसा आपका रिक्वायरमेंट है फिर वैसे वैसे बढ़ता जाएगा ये, लेकिन स्टार्टिंग प्राइस है हमारा मात्र पैंतीस हज़ार रुपये।
अब बात करते हैं कि जैसे कोई मान लीजिए प्रोडक्ट बनाया तो ऑब्वियस सी बात है कि वो पैकिंग करेगा तभी मार्केट में वो पहुंचा सकता है, तो पैकिंग के लिए क्या करना होगा?
जी बिल्कुल, आ, कुछ भी चीज़ आजकल तो ऐसी होती है कि खुले में हम लोग कभी भी कच्चा मसाला भी खरीदते हैं या फिर कोई आ, चीनी या चाय पत्ती हो गया, तो हम लोग चाहते हैं कि वो पैकेट हो, मतलब रैपर में हो, पैकेज्ड हो। तो उसके लिए हमारे पास पाउच पैकिंग का मशीन है, सेमी ऑटोमेटिक से लेके फुल्ली ऑटोमेटिक तक, जैसा भी हमारे कस्टमर का पूंजी होगा वो उस तरह से इन्वेस्ट करके अपना मशीन ले जा सकते हैं।
बात करते हैं कि जैसे मिनिमम अगर पैकिंग मशीन का अगर रेंज पूछे तो मिनिमम कितने पैसे से पैकिंग का मशीन मिलेगा यहाँ?
जी, पैकिंग मशीन का स्टार्टिंग प्राइस मात्र पच्चीस हज़ार रुपये है। पच्चीस हज़ार इन्वेस्ट करके आप अपना पैकिंग मशीन ले जा सकते हैं।
अब बात करते हैं कि बहुत सारे जैसे यहाँ पे आप रखी हुई हैं ये इस तरह का जो पैकिंग जो लड़ी वाला कह सकते हैं, तो इस तरह के लड़ी वाला जो है मैम वो कैसे तैयार होगा, इसके बारे में थोड़ा सा बताइए।
जी बिल्कुल, जैसा कि आप मेरे पीछे मशीन देख रहे हैं, फुल्ली ऑटोमेटिक मशीन है। ऊपर बस ये रोल लगाना है, जो मटेरियल होता है, जो भी चीज़ आपको पैक करना है, जैसे चिप्स हो गया, कुरकुरे हो गया, namkeen हो गया, या फिर आपका कुछ भी चीज़ हो गया, उस चीज़ का आपको पैकेट लेना है, रॉ मटेरियल उसको लगाना है और ये फुल्ली ऑटोमेटिक है तो आपका ये लड़ी बना के तैयार कर देगा।
और जैसे वो जो रोल है तो वो रोल वगैरह कहाँ से जैसे प्रिंट होगा, कैसे मिलेगा, वो भी बताइए, क्योंकि जो दर्शक शुरू करेंगे उनके लिए बिजनेस नया होगा तो उनको कुछ पता नहीं होगा इनके बारे में, तो कहाँ से वो प्रिंट वगैरह होगा, कैसे ये पन्नी मिलेगी, वो बताइए।
जी, जो लोग का स्टार्टअप है वो नॉन ब्रांडेड चीज़ से, मतलब नॉन ब्रांडेड मटेरियल से शुरू कर सकते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं ये मखाना का है, ये किसी का कंपनी नहीं है, रजिस्टर्ड कंपनी नहीं है, तो आप स्टार्टिंग ऐसे ऐसे कुछ मटेरियल लेके कर सकते हैं। तो वो मटेरियल भी हम प्रोवाइड करते हैं, जिस तरह का आपको चाहिए, जितना का भी पाउच पैकिंग करना है, हर तरह का मटेरियल का अलग अलग प्राइस है। जो आ, हमारे कस्टमर हमारे पास आएंगे तो हर एक चीज़ का मैं उन्हें डिटेल दूंगी। साथ ही कुछ लोग का ये रहता है कि मैं अपने नाम से ब्रांडिंग कर दूं ताकि मेरा अपना पहचान हो जाए मार्केट में, तो वो चीज़ भी हम करते हैं। अगर आप कहते हैं कि मैम मुझे अपना ब्रांडिंग करना है, तो वो भी मैं करवा दूंगी। उसका भी बहुत कम कॉस्ट है, ज़्यादा नहीं है। तो आप आइए और हमारे साथ पहले तो मशीन देखिए सर, मटेरियल देखिए, उसके बाद हम सारा उन्हें डिटेल्स शेयर करेंगे। साथ ही कैसे सेल करें वो अपना मटेरियल मार्केट में, वो सारा डिटेल्स मैं उनके साथ शेयर करने वाली हूँ।
कहने का मतलब है कि अगर कोई मशीन लगाता है, कंपनी जो है टोटल जो है उन मार्केटिंग प्लान वगैरह भी बताइए, कैसे सेल आउट करना है, ये तमाम जानकारी यहाँ पे मिलेगी।
जी बिल्कुल, आ, मैं उनसे आ, हर एक चीज़ स्टेप बाय स्टेप शेयर करूँगी कि किस तरह से वो अपना मार्केट में पकड़ बनाएं। आ, साथ ही ये बनाने से लेकर सेल करने तक सारा डिटेल्स मैं जब दे ही दूँगी तो फिर तो कस्टमर सर हैप्पी रहेंगे ही और अच्छे से अपना बिजनेस चलाएंगे, क्योंकि namkeen ऐसा चीज़ है कि हर एक घर में यूज़ होता ही होता है, वो चाहे बच्चा हो या बड़ा हो या बूढ़ा हो।
आखिरी में बात आती है कि कोई अगर पैसा इन्वेस्ट करेगा तो वो जानना चाहेगा कि भाई इससे रिटर्न बैक कितना मिलेगा, यानी प्रॉफिट मार्जिन कितना मिलेगा, तो वो हमारे दर्शकों को बताइए।
जी बिल्कुल, जैसा कि हम लोग चिप्स खाते हैं, एक पाँच का चिप्स रहता है, उसमें चार पाँच ही स्लाइसेस रहती हैं, ज़्यादा नहीं रहती है। उसमें आप देख सकते हैं पाँच ग्राम ऐसे करके कुछ लिखा हुआ रहता है। तो ये पाँच का पैकेट चिप्स का आपको तैयार करने में मात्र डेढ़ रुपये आपको लगता है, इन्वेस्ट होता है। मटेरियल जितना है वो लेकर आपका, साथ ही इलेक्ट्रिसिटी मिलाकर <clears throat> डेढ़ रुपये में आपका तैयार हो जाएगा, जो मार्केट में पाँच रुपये में हम सभी लोग खरीदते हैं।
बहुत सारे लोग जो है देश के अलग अलग हिस्सों से आपको देख रहे हैं, तो उनको एक namkeen business से संबंधित एक मैसेज दे दीजिए।
जी, और namkeen का जो लोग भी सोच रहे हैं कि मैं बिजनेस स्टार्ट करूं, ये बहुत ही अच्छा बिजनेस है, कम से कम लागत में शुरू होने वाला। साथ ही इसमें बहुत ज़्यादा आपको पढ़ा लिखा होने का ज़रूरत नहीं है, कोई डिग्री का ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस मशीन को लेने के बाद टेक्नीशियन आपको ट्रेनिंग देंगे कि किस तरह से आ, क्या चीज़ बनेगी और आ, कैसे पैकेजिंग होगी। तो ए टू जेड सारा चीज़ हम जब प्रोवाइड करेंगे ही, तो हमारे कस्टमर को किसी भी तरह का आ, ये निगेटिव पॉइंट लेना ही नहीं है कि कैसे मैं बनाऊंगा और कैसे सेल करूंगा। आ, मतलब मशीन लेने से लेकर सेल करने तक हर एक चीज़ का जानकारी मैं खुद उन्हें दूंगी। तो आप टेंशन फ्री होके ये बिज़नेस कर सकते हैं, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा लोकप्रिय चीज़ है, हर एक घर में यूज़ होने वाला चीज़ है, बच्चा हो या बड़ा हो सर।
बहुत बहुत धन्यवाद मैम जानकारी देने के लिए और अपना समय देने के लिए।
जी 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 सर, आपका भी बहुत धन्यवाद।
दोस्तों ये थी Vinita ma'am, food mart agro engineering company है जो कि पटना के बाईपास में आएंगे तो नंदलाल छपरा के समीप मैम की कंपनी है। मैम यहाँ के एम्प्लॉय हैं और काफ़ी अच्छे से namkeen business के बारे में दोस्तों आप सबको मैम ने जानकारी दी। फिर भी हो सकता है हमारे से कोई प्रश्न पूछने से रह गए हो या आपके अंदर कोई डाउट है तो कमेंट कीजिए, नेक्स्ट वीडियो में उसको शामिल करूंगा। हमारे वैसे भाई जो namkeen business शुरू करना चाहते हैं या इस तरह के बिजनेस में इंटरेस्टेड हैं तो आपकी सहूलियत के लिए हमने कंपनी का नंबर दे दिया है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं या इस तरह का बिजनेस करना चाहते हैं या पटना निकटवर्ती एरिया में आप रहते हैं तो वहां से आप कंपनी विजिट करके मैम से बेहतर जानकारी ले सकते हैं। दोस्तों आशा है ये वीडियो आप सबको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो एक लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching.